हैं लूसेंट का नेक्स्ट पार्ट आपका। आपका टॉपिक का नाम है जहांगीर। 1605 ईस्वी से 1627 ईस्वी तक शासन किया। आइए हम लोग पॉइंट बाई पॉइंट शुरू करते हैं। अकबर का उत्तराधिकारी सलीम हुआ, जो 24 अक्टूबर 1605 ईस्वी को नूरुद्दीन मोहम्मद जहांगीर बादशाही गाजी की उपाधि धारण कर गद्दी पर बैठा। जहांगीर का जन्म 30 अगस्त पंद्रह सौ उनहत्तर ईस्वी में हुआ था। अकबर ने अकबर ने अपने पुत्र का नाम सलीम सूफी संत शेख सलीम चिश्ती के नाम पर रखा था। जहांगीर को न्याय का जंजीर के लिए याद किया जाता है। यह जंजीर सोने की बनी थी, जो आगरे के किले के शाहबुर्ज एवं यमुना तट पर स्थित पत्थर के खंभे में लगवाई हुई थी। जहांगीर द्वारा शुरू की गई तुजुके जहांगीर नामक आत्मकथा को पूरा करने का श्रेय मौत बिंद खां को है। जहांगीर के सबसे बड़े पुत्र खुसरो ने 1606 ईस्वी में अपने पिता के विरुद्ध विद्रोह किया, विद्रोह कर दिया। खुसरो और जहांगीर की सेना के बीच युद्ध जालंधर के निकट भैरावल नामक मैदान में हुआ। खुसरो को पकड़कर कैद में डाल दिया गया। खुसरो की सहायता देने के कारण जहांगीर ने सिखों के पांचवें गुरु अर्जुन देव को फांसी दिलवा दी। खुसरो गुरु से गोइंदवाल में मिला था। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। अहमदनगर के वजीर मालिक अंबर के विरुद्ध सफलता से खुश होकर जहांगीर ने खुर्रम को शाहजहां की उपाधि प्रदान की। 1622 ईस्वी में कंधार मुगलों के हाथ से निकल गया। शाह अब्बास ने इस पर अधिकार कर लिया। नूरजहां ईरान निवासी मिर्जा गयास बेग की पुत्री नूरजहां का वास्तविक नाम मेहरुन्निसा था। पंद्रह सौ चौरानवे ईस्वी में नूरजहां का विवाह अली कुली बेग से संपन्न हुआ। जहांगीर ने एक शेर मारने के कारण अली कुली बेग को शेर अफगान की उपाधि प्रदान की। 1607 ईस्वी में शेर अफगान की मृत्यु के बाद मेहरुन्निसा अकबर की विधवा सलीम बेगम की सेवा में नियुक्त हुई। सर्वप्रथम जहांगीर ने नौ रोज त्यौहार के अवसर पर मेहरुन्निसा को देखा और उसके सौंदर्य पर मुग्ध होकर जहांगीर ने 1611 ईस्वी में उससे विवाह कर लिया। विवाह के पश्चात जहांगीर ने उसे नूर महल एवं नूर जहां की उपाधि प्रदान की। नूर जहां के सम्मान में जहांगीर ने चांदी के सिक्के जारी किए। नेक्स्ट पॉइंट, जहांगीर ने ग्यास बेग को शाही दीवान बनाया एवं इतमाद इतमादुल दौला इतमादुद्दौला की उपाधि दी। लाडली बेगम शेर अफगान एवं मेहरुन्निसा की पुत्री थी, जिसकी शादी जहांगीर के पुत्र शहरयार के साथ हुई थी। नूरजहां की मां असमत बेगम ने गुलाब से इत्र निकालने की विधि खोजी थी। महावत खां ने झेलम नदी के तट पर 1626 ईस्वी में जहांगीर, नूरजहां एवं उसके भाई अशरफ खां को बंदी बना लिया था। जहांगीर के पांच पुत्र थे खुसरो, परवेज, खुर्रम, शहरयार, जहानदार। 28 अक्टूबर 1627 ईस्वी को भीमवार नामक स्थान पर जहांगीर की मृत्यु हो गई। उसे शाहदार शाहदार लाहौर में रावी नदी के किनारे दफनाया गया। मुगल चित्रकला ने अपने चरम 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 उत्कर्ष मुगल चित्रकला अपने चरम उत्कर्ष मुगल चित्रकला अपने चरम उत्कर्ष पर जहांगीर के शासनकाल में पहुंची। नेक्स्ट पॉइंट, जहांगीर के दरबार के प्रमुख चित्रकार थे आगा रजा, अबुल हसन, मोहम्मद नासिर, मोहम्मद मुराद, उस्ताद मंसूर, बिशन दास, मनोहर एवं गोवर्धन, फारूक बेग दौलत। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। जहांगीर ने आगा रजा के नेतृत्व में आगरा में एक चित्रशाला की स्थापना की। उस्ताद मंसूर अबुल हसन को उस्ताद मंसूर एवं अबुल हसन को जहांगीर ने क्रमशः नादिर अल उस एवं नादिर जमा की उपाधि प्रदान की। जहांगीर ने अपनी आत्मकथा में लिखा कि कोई भी चित्र, चाहे वह किसी मृतक व्यक्ति या जीवित व्यक्ति द्वारा बनाया गया हो, मैं देखते ही तुरंत बता सकता हूं कि यह किस चित्रकार की कृति है। यदि किसी चेहरे पर आंख किसी एक चित्रकार ने, भौवें किसी और ने बनाई हो तो यह भी जान लेता हूं कि आंख किसने और भौं किसने बनाई। जहांगीर के समय को चित्रकला का स्वर्ण कहा जाता था। इतमाद उद दौला का मकबरा 1626 ईस्वी में नूरजहां बेगम ने बनवाया। मुगलकालीन वास्तुकला के अंतर्गत निर्मित यह प्रथम ऐसी इमारत है जो पूर्ण रूप से बेदाग सफ़ेद संगमरमर से निर्मित है। सर्वप्रथम इसी इमारत में पितृदुरा नामक जड़ाऊ काम किया गया। नेक्स्ट पॉइंट, अशोक के कौशाम्बी स्तंभ वर्तमान में प्रयाग पर समुद्रगुप्त की प्रयाग प्रशस्ति तथा जहांगीर का लेख उत्कीर्ण है। नेक्स्ट पॉइंट, जहांगीर के जहांगीर के मकबरा का निर्माण नूरजहां ने करवाया था। जहांगीर के शासनकाल में captain Hawkins, sir Thomas Roe, William Finch एवं एडवर्ड टेरी जैसे यूरोपियन यात्री आए थे। अब हम लोग देखते हैं शाहजहां 1627 ईस्वी से सोलह ईस्वी तक शासन किया शाहजहां।
जहांगीर के बाद सिंहासन पर शाहजहां बैठा। जोधपुर के नामक जोधपुर के शासक मोटा राजा उदय सिंह की पुत्री जगत गोसाई के गर्भ में गर्भ से 5 जनवरी पंद्रह सौ बानवे ईस्वी को खुर्रम का जन्म लाहौर में हुआ। खुर्रम ही शाहजहां है आपका। 1612 ईस्वी में खुर्रम का विवाह आसफ खां की पुत्री अर्जुमंद बानो बेगम से हुआ, जिसे शाहजहां ने मालिकाए जमानी की उपाधि प्रदान की। 7 जून 1631 ईस्वी में प्रसव पीड़ा के कारण उसकी मृत्यु हो गई। 4 फरवरी 1628 ईस्वी को शाहजहां आगरे में अबुल मुजफ्फर शहाबुद्दीन मोहम्मद साहिब किरण शानी की उपाधि प्राप्त कर सिंहासन पर बैठा। शाहजहां ने आसफ खां को वजीर पद एवं महावत खान को खान खाना की उपाधि प्रदान की। इसने नूरजहां को 2 लाख रुपया प्रति वर्ष की पेंशन देकर लाहौर जाने दिया, जहां 1645 ईस्वी में उसकी मृत्यु हो गई। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। अपनी बेगम मुमताज महल की याद में शाहजहां ने ताजमहल का निर्माण आगरे में उसकी कब्र के ऊपर करवाया। ताजमहल का निर्माण कराने वाला करने वाला मुख्य स्थापत्य कला उस्ताद अहमद लाहौरी थे। मयूर सिंहासन का निर्माण शाहजहां ने करवाया था। इसका मुख्य कलाकार के बेबादल खान था। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। शाहजहां के शासनकाल को स्थापत्य स्थापत्य काल का स्वर्ण युग कहा जाता है। शाहजहां शाहजहां द्वारा बनाई गई प्रमुख इमारतें दिल्ली का लाल किला, दीवाने आम, दीवाने खास, दिल्ली जामा मस्जिद, आगरा मोती मस्जिद, ताजमहल आदि है। शाहजहां ने 1638 ईस्वी में अपनी राजधानी को आगरा से दिल्ली लाने के लिए यमुना नदी के दाहिने तट पर शाहजहानाबाद की नींव डाली। आगरे के जामा मस्जिद का निर्माण शाहजहां के पुत्री जहां आरा ने करवाई। शाहजहां के दरबार के प्रमुख चित्रकार मोहम्मद फकीर एवं मीर हाशिम थे। शाहजहां ने संगीत संगीतज्ञ लाल खां को गुण समंदर की उपाधि दी थी। शाहजहां के पुत्रों में दारा शिकोह सर्वाधिक विद्वान था। इसने भगवत गीता, युग वशिष्ठ, उपनिषद एवं रामायण का अनुवाद फारसी में करवाया। इसने सर्रे अकबर महान रहस्य नाम से उपनिषद का अनुवाद करवाया था। दारा शिकोह कादरी सिलसिले का मुल्ला शाह बदखशी का शिष्य था। नेक्स्ट पॉइंट, शाहजहां ने दिल्ली में एक कॉलेज का निर्माण एवं दारुल यका नामक कॉलेज की मरम्मत कराई। सितंबर सोलह सौ सत्तावन ईस्वी में शाहजहां के गंभीर रूप से बीमारी पड़ने और मृत्यु का अफवाह फैलाने के कारण उसके पुत्रों के बीच उत्तराधिकारी का युद्ध प्रारंभ हुआ। उस समय सूजा बंगाल, मुराद गुजरात एवं औरंगाबाद दक्कन में था। पंद्रह अप्रैल सोलह सौ अंठावन ईस्वी में दारा एवं औरंगजेब के बीच धर्मट का युद्ध हुआ। इस युद्ध में दारा की पराजय हुई। सामूगढ़ का युद्ध उनतीस मई सोलह सौ अंठावन ईस्वी को दारा और औरंगजेब के बीच हुआ। इस युद्ध में भी दारा की हार हुई। उत्तराधिकारी का अंतिम युद्ध देवरिया की घाटी में मार्च सोलह सौ उनसठ ईस्वी को हुआ। इस युद्ध में भी दारा के पराजित होने पर उसे इस्लाम धर्म की अवहेलना करने के अपराध में तीस अगस्त सोलह सौ उनहत्तर ईस्वी को हत्या कर दी गई। Shah Buland Iqbal, king of lofty fortune. Shah Buland Iqbal के रूप में दारा शिकोह जाना जाता था। आठ जून सोलह सौ अंठावन ईस्वी को औरंगजेब ने शाहजहां को बंदी बना लिया। आगरे के किले में अपने कैदी जीवन के आठवें वर्ष अर्थात बाईस जनवरी सोलह सौ छाछठ ईस्वी को चौहत्तर वर्ष की अवस्था में शाहजहां की मृत्यु हो गई। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। औरंगजेब का शासनकाल सोलह सौ अंठावन से सत्रह सौ सात ईस्वी तक रहा। औरंगजेब का जन्म औरंगजेब का जन्म चौबीस अक्टूबर सोलह सौ अठारह ईस्वी को देहात यानी गुजरात नामक स्थान पर हुआ था। औरंगजेब के बचपन के अधिकांश समय नूर जहां के पास बीता। अठारह मई सोलह सौ सैंतीस ईस्वी को फारस के राजघराने की दिलरास बानो बेगम के साथ औरंगजेब का निगाह निकाह हुआ। आगरा पर कब्जा कर जल्दबाजी में औरंगजेब ने अपना राज अभिषेक अबुल मुजफ्फर मुहिउद्दीन मुजफ्फर औरंगजेब बहादुर आलमगीर आलमगीर की उपाधि से इकतीस जुलाई सोलह सौ अंठावन को करवाया। देवरिया के युद्ध में सफल होने के बाद पंद्रह मई सोलह सौ उनसठ को औरंगजेब ने दिल्ली में प्रवेश किया और शाहजहां के शानदार महल पाँच जून सोलह सौ उनसठ को दूसरी बार राज्य अभिषेक करवाया। औरंगजेब के गुरु थे मीर मोहम्मद हकीम। औरंगजेब सुन्नी धर्म को मानता था, उसे जिंदा पीर कहा जाता था। जय सिंह एवं शिवाजी के बीच पुरंदर की संधि 22 जून सोलह सौ पैंसठ ईस्वी को संपन्न हुआ। मई सोलह सौ छाछठ ईस्वी को आगरे के किले के दीवाने आम में औरंगजेब के समक्ष शिवाजी उपस्थित हुए। यहाँ शिवाजी को कैद कर जयपुर भवन में रखा गया। नेक्स्ट पॉइंट, इस्लाम नहीं स्वीकार करने के कारण सिखों के नौवें गुरु तेग बहादुर की हत्या औरंगजेब ने 1675 ईस्वी में दिल्ली में करवा दी थी। औरंगजेब ने सोलह सौ उनासी ईस्वी में जजिया कर को पुनः लागू किया। औरंगजेब ने बीबी का मकबरा का निर्माण सोलह सौ उनासी ईस्वी में औरंग-, औरंगाबाद यानी कि आज का महाराष्ट्र में करवाया। नेक्स्ट पॉइंट, सोलह सौ छियासी ईस्वी में बीजापुर एवं सोलह सौ संतानवे में गोलकुंडा को औरंगजेब ने मुगल साम्राज्य में मिला लिया। मदना एवं अकन्ना नामक ब्राह्मणों का संबंध गोलकुंडा के शासक अबुल हसन से था। औरंगजेब के समय हुए जाट विद्रोह का नेतृत्व गोकुला एवं राजा राम ने किया था। 1670 ईस्वी में तिलपत की लड़ाई में जाट परास्त हुए। गोकुल को मौत के घाट उतार दिया गया। इसके बावजूद जाटों ने 1685 ईस्वी में राजा राम के नेतृत्व में पुनः विद्रोह किया। इन जाटों के सिकंदर इन जाटों ने सिकंदर में स्थित सिकंदरा में स्थित अकबर के मकबरे को भी लूटा। भरतपुर राजवंश की नींव औरंगजेब के शासनकाल में जाट नेता एवं राजा राम के भतीजा चूरा चूरामन ने डाली। नेक्स्ट पॉइंट, औरंगजेब के समय हिंदू मनसबदारों की संख्या लगभग तीन सौ सैंतीस थी, जो अन्य मुगल साम्राज्य की तुलना में अधिक थी। औरंगजेब का पुत्र अकबर ने दुर्गादास के बहकावे में आकर अपने पिता के खिलाफ विद्रोह किया। नेक्स्ट पॉइंट, औरंगजेब ने कुरान को अपने शासन का आधार बनाया। इसने सिक्के पर कलमा खुदवाना, नौरोज का त्यौहार मनाना, भांग की खेती करना, गाना बजाना, इराखो दर्शन, तुलादान प्रथा, इस प्रथा में सम्राट को उसके जन्मदिन पर सोने चांदी तथा अन्य वस्तुओं से तौलने की प्रथा, यह अकबर के जमाने में प्रारंभ हुई थी, आदि पर प्रतिबंध लगा दिया। औरंगजेब ने दरबार में संगीत पर पाबंदी लगा दी तथा संगीतज्ञों को अवकाश दे दिया। भारतीय शास्त्रीय संगीत शास्त्रीय संगीत पर फारसी में सबसे अधिक पुस्तकें औरंगजेब के ही शासनकाल में लिखी गई। औरंगजेब स्वयं वीणा बजाने में दक्ष था। औरंगजेब ने सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में हिंदू मंदिर को तोड़ने का आदेश दिया। इसके शासनकाल में तोड़े गए मंदिरों में सोमनाथ का मंदिर, बनारस का विश्वनाथ मंदिर एवं वीर सिंह देव द्वारा जहांगीर काल में मथुरा में निर्मित केशव राय मंदिर थे। औरंगजेब की मृत्यु 22 फरवरी 707 ईस्वी को हुई। इसने खुलाबाद, जो अब रोजा कहलाता है, में दफनाया गया। औरंगजेब के समय सूबों की संख्या 20 थी। औरंगजेब दारुल हर्ब, काफिरों का देश को दारुल इस्लाम, इस्लामों को देश में परिवर्तित करने को अपना महत्वपूर्ण लक्ष्य मानता था। नेक्स्ट पॉइंट, नोट, औरंगजेब के शासनकाल में मुगल सेना में सर्वाधिक हिंदू सेनापति थे। औरंगजेब के शासनकाल में मुगल सेना में सर्वाधिक हिंदू सेनापति थे। तो आज के लिए इतना ही। हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे मुगल शासन व्यवस्था। अभी तक मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ना किए हैं तो कर ले, ताकि आप लोग को नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले जैसे मैं अगला वीडियो अपलोड करूं। Thank you.